Semiconductor chips के प्रोडक्शन के मामले में इंडिया को ग्लोबल हब बनाने से संबंधित है। आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो, आज की इस मॉडर्न इकोनॉमी में ना जो भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स आप देखते हो या फिर इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट्स आप देखते हो, जैसे कि mobile, laptop, cameras, even household gadgets जैसे refrigerator, essential medical medical devices जैसे कि ECG machines, even automobile products जैसे जो लेटेस्ट कार्स आ रही हैं, इन सब में एक चीज कॉमन है। इन सब में देखो semiconductorchip का इस्तेमाल होता है ऑटोमेटिक प्रोविजंस के लिए, लेकिन इन semiconductorchips के मामले में ना इंडिया सेल्फ सफिशिएंट नहीं है। मतलब ये semiconductorchips हमें दूसरे देशों से इंपोर्ट करनी पड़ती हैं, जैसे कि China, Taiwan, South Korea, US, Japan. But देखो, जैसे अभी कोविड नाइनटीन आया ना, तो विभिन्न देशों को एक आवश्यकता महसूस हुई कि जो क्रिटिकल चीजें हैं ना इकोनॉमी के चलने के लिए, डेली लाइफ के लिए, उन चीजों के लिए आप दूसरे देशों पर डिपेंड ना करो। क्योंकि जब कोविड नाइनटीन आया था, चाइना से बहुत सारी चीजें इंपोर्ट होती थी, लेकिन सप्लाई चेन्स डिसरप्ट हो गई, तो बहुत सारी एसेंशियल आइटम्स जो हम चाइना समेत दूसरे देशों से इंपोर्ट करते थे ना, कोविड नाइनटीन की महामारी के दौरान हम एकदम से वो चीजें नहीं इंपोर्ट कर सके, हम मोहताज हो गए दूसरे देशों पर, वो हमें दे ही नहीं रहे थे, उन्होंने एक्सपोर्ट रोक दिया। तब इंडिया को देखो, वैसे तो बहुत सारे देशों ने ऐसी दिक्कतें महसूस की थी, लेकिन हम तो इंडिया की बात करेंगे ना, तो इंडिया को महसूस हुआ कि क्रिटिकल आइटम्स के लिए आप दूसरे देशों पर डिपेंड मत करो, आप ये सारे क्रिटिकल आइटम्स जो है ना वो इंडिया में ही मैन्युफैक्चर होने चाहिए। तो इसके बाद सरकार ने आत्मनिर्भर भारत कैंपेन भी लॉन्च किया। तो उन्हीं क्रिटिकल आइटम्स में से एक है semiconductorchip, जिसकी इंपॉर्टेंस को हमने शुरुआत में डिस्कस भी किया। तो अब सरकार चाहती है ना सिर्फ semiconductorchips के मामले में इंडिया आत्मनिर्भर बने, बल्कि ग्लोबल हब भी बने semiconductorchips का, बल्कि दूसरे देश इंडिया से इंपोर्ट करें, ऐसी स्टेटस, ऐसी सिचुएशन इंडिया हासिल करें। और इसी के लिए सरकार ने छिहत्तर हजार करोड़ की एक स्कीम लॉन्च की है इंडिया में सेमीकंडक्टर और डिस्प्ले मैन्युफैक्चरिंग, मोबाइल में जो आपकी डिस्प्ले होती है ना उसकी मैन्युफैक्चरिंग और semiconductorchips की मैन्युफैक्चरिंग, इन दोनों की मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में ज्यादा हो, इसको बूस्ट करने के लिए सरकार ने छिहत्तीस सॉरी यार छिहत्तर हजार करोड़ की स्कीम लॉन्च की है। क्या क्या प्रोविजंस हैं इस स्कीम के, वो अब हम डिस्कस कर लेते हैं। देखो, अगर कोई प्लेयर यानी अगर कोई कंपनी इंडिया में semiconductor and display fabrication unit establish करती है तो सरकार 50% की फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड करेगी उस कंपनी को।
मतलब अगर एक semiconductor display fabrication unit establish की जाती है कंपनी के द्वारा हजार करोड़ रुपए से, तो 500 करोड़ सरकार उसे देगी। नेक्स्ट पॉइंट, सेंटर देखो स्टेट्स के साथ मिलकर काम करेगा ताकि विभिन्न स्टेट्स में सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग से संबंधित क्लस्टर इस्टाब्लिश किया जा सके। मतलब क्लस्टर जैसे कि देखो दिल्ली में जो राजेंद्र नगर है वो UPSC एस्पायरेंट्स का एक क्लस्टर है। वहां पे आपको लाइब्रेरीज मिल जाएंगी, वहां पे आपको UPSC की प्रिपरेशन से संबंधित बुक्स मिल जाएंगी। मतलब UPSC की तैयारी से संबंधित जो भी चीज़ें हैं ना, टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी है प्री की मेंस की वो मिल जाएगा, ऐसे का प्रोग्राम ज्वाइन करना है तो वो मिल जाएगा। अरे मैं यूं नहीं बोल रहा हूँ यहाँ पे आना जरूरी है तैयारी करने के लिए, नहीं नहीं बिल्कुल भी नहीं, लेकिन सिर्फ ये क्लस्टर का एग्जाम्पल है। उसी प्रकार से सेमीकंडक्टर के लिए ना, सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग के लिए क्लस्टर इंस्टॉलिश कर दो कि एक ही जगह पे आपको लैंड मिल जाए सेमीकंडक्टर फैब्रिकेशन यूनिट इंस्टॉलिश करने के लिए, वहीं पे आपको सेमीकंडक्टर ग्रेड वाटर मिल जाए। मतलब जो भी चीज़ों की आवश्यकता है ना सेमीकंडक्टर फैब्रिकेशन यूनिट इंस्टॉलिश करने के लिए, वो सारी चीज़ें एक ही जगह पे मिल जाएं तो वो हो जाएगा क्लस्टर। तो ऐसे क्लस्टर सेंटर इस्टाब्लिश करना चाहता है और इसके लिए स्टेट्स के साथ मिलकर काम करेगा। उसके बाद next ministry of electronics and information technology initiative लेगा जो ऑलरेडी सेमीकंडक्टर लेबोरेटरीज हैं उनको मॉडर्नाइज करने के लिए, उनको कॉमर्शलाइज करने के लिए। मतलब रिसर्च तो अच्छी चीज़ है इन लेबोरेटरीज में जो होती हैं, बट उन रिसर्च का फायदा भी तो होना फर्दर सेमीकंडक्टर प्रोडक्ट्स के डेवलपमेंट के लिए। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट, सरकार देखो एक स्पेशल इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन भी लॉन्च करेगी, आईएसएम, इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन। इस इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन को लीड किया जाएगा सेमीकंडक्टर एंड डिस्प्ले इंडस्ट्री के क्षेत्र में जो ग्लोबल एक्सपर्ट्स हैं ना उनके द्वारा। और काम यह होगा इस मिशन का लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजीज ड्रा करना ताकि इंडिया में इंडिया में सेमीकंडक्टर्स और डिस्प्ले प्रोडक्ट्स को डेवलप करने का एक अच्छा सा इकोसिस्टम बने। तो ये जो मिशन होगा ना, ये नोडल एजेंसी भी होगी। सरकार ने जो ये स्कीम्स लॉन्च की हैं सेमीकंडक्टर और डिस्प्ले प्रोडक्ट्स की मैन्युफैक्चरिंग को बूस्ट करने के लिए, उन स्कीम्स की इंप्लीमेंटेशन को मॉनिटर किया जाएगा इस एजेंसी के द्वारा, इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन। ये जो प्रोग्राम है ये देखो हमारे देश में 85,000 वेल ट्रेंड इंजीनियर्स डेवलप करेगा और जो सेमीकंडक्टर डिजाइनर हैं जो चिप डिजाइन करते हैं उनको मौका दिया जाएगा अपने स्टार्टअप्स लॉन्च करने का। और जो ये डिजाइन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम है ना, इसमें भी सरकार 50% एक्सपेंस बियर करेगी। यानी कि अगर देखो कोई कंपनी चिप डिजाइन करती है, मतलब जो भी एलिजिबल क्राइटेरिया है सरकार का, उसके तहत फिर सरकार 50% पैसे देगी चिप डिजाइन पर।
ऐसा बिल्कुल इतना आसान भी नहीं है, मतलब सरकार ने कोई स्पेसिफिक क्राइटेरिया भी रखा होगा। नेक्स्ट पॉइंट, पूरा जो प्रोग्राम है ना वो पैंतीस हजार high quality direct jobs produce करेगा और एक लाख इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट जनरेट करेगा। तो इस प्रकार से हमने सरकार के द्वारा जो स्कीम लॉन्च की गई है ना सेमीकंडक्टर्स की मैन्युफैक्चरिंग को हमारे देश में बूस्ट करने के लिए, उससे संबंधित प्रोविजंस डिस्कस किए। अब राइटर कुछ कंसर्न्स भी बताते हैं। सबसे पहला कंसर्न तो देखो ये है, देखो सेमीकंडक्टर फैब्रिकेशन यूनिट अगर इस्टेब्लिश करनी है ना उसमें बहुत खर्चा आता है और सरकार की जो स्कीम है ना सिर्फ छिहत्तर हजार करोड़ की है। सरकार ने यह भी कहा है अपनी स्कीम में कि हम दो जो प्लेयर्स इंडिया में सेमीकंडक्टर फैब्रिकेशन यूनिट और डिस्प्ले फैब्रिकेशन यूनिट इंडिया में स्टैब्लिश करते हैं ना तो पचास परसेंट कॉस्ट हम देंगे उसकी। तो सिर्फ दो एलिजिबल प्लेयर्स के लिए ये पॉइंट है। तो देखो ज्यादातर खर्चा तो सरकार छिहत्तर हजार करोड़ में से इन्हीं को दे देगी, क्योंकि जैसा हमने डिस्कस किया कि सेमीकंडक्टर फैब्रिकेशन यूनिट इस्टेब्लिश करने में बहुत ज्यादा खर्चा आता है और सरकार कहती है कि कम से कम ऐसे दो प्लेयर्स को हम जितना भी उनको खर्चा आया है उसका पचास परसेंट देंगे। तो छिहत्तर हजार करोड़ का ज्यादातर पैसा तो इन्हीं प्लेयर्स को दे दिया जाएगा। बाकी जो एलिमेंट्स है ना जैसे display fabs, packaging and testing facilities, chip design centres, इनको देने के लिए सरकार को बहुत कम पैसा बचेगा। ये बड़ी दिक्कत है। और दूसरा देखो सेमीकंडक्टर फैब्रिकेशन यूनिट इस्टेब्लिश करने के लिए ना millions of litre clean water की आवश्यकता होती है, एक्सट्रीमली स्टेबल पावर सप्लाई चाहिए, बिजली बिल्कुल जानी ही नहीं चाहिए। तो ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर भी हमारे देश में डेवलप करना होगा। अच्छी बात यह है सरकार ने क्लस्टर्स की बात की है, तो वहां पे ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर सरकार प्रोवाइड करे ताकि सेमीकंडक्टर फैब्रिकेशन यूनिट्स इस्टेब्लिश हो सकें। कंक्लूजन में एक बात यही बोली जा सकती है कि देखो अच्छी बात यह होती अगर नया मिशन थोड़ा ज़्यादा फिस्कल सपोर्ट देता, इसके साथ साथ semiconductorchip बनाने की जो पूरी चेन है, चिप की डिजाइन से लेके पूरी फाइनल प्रोडक्ट बनने तक, चेन में सभी प्रोडक्ट सभी स्टेजेस पे सरकार ध्यान देती तो ज़्यादा अच्छा होता। अभी सरकार ने ज़्यादा ध्यान चिप मैन्युफैक्चरिंग पे दिया है, डिजाइन पे उतना नहीं दिया है, बाकी एस्पेक्ट्स पे उतना नहीं दिया है। तो ये कुछ कंसर्न्स हैं राइटर के, और ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया इंडिया को सेमीकंडक्टर और डिस्प्ले मैन्युफैक्चरिंग के मामले में ग्लोबल हब बनाने से संबंधित। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल रशिया के द्वारा इंडिया और चाइना के बीच मीडिएशन करवाने से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो आपको पता है पुतिन कुछ दिनों पहले भारत की यात्रा पर आए थे, उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात की। अब रशिया के राष्ट्रपति पुतिन ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग से बात की है और इस वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के दौरान रशिया के राष्ट्रपति पुतिन ने बताया कि उनकी प्रधानमंत्री मोदी के साथ क्या बात हुई। तो ये थोड़ा अनयूजुअल है, एक प्रकार से स्पेकुलेशन लगाई जा रही है कि रशिया इंडिया और चाइना के बीच टेंशन्स को डिफ्यूज करने का प्रयास कर रहा है और जल्द ही तीन देशों का समिट भी ऑर्गेनाइज हो सकता है आरआईसी, जिसमें तीन देश शामिल हैं, रशिया, इंडिया और चाइना। देखो वैसे तो रशिया के ना काफी इंटरेस्ट में है अगर इंडिया और चाइना के बीच टेंशन्स डिफ्यूज होती हैं। क्यों? क्योंकि देखो इंडिया, चाइना, रशिया ब्रिक्स में भी है, एससीओ में भी है। अगर इंडिया और चाइना के बीच टेंशन्स रहती हैं ना तो ये ग्रुप्स ज़्यादा एक्टिव नहीं रहने वाले हैं। दूसरा, रशिया ये चाहता है कि ये जो ग्रुप्स हैं ना एक्टिव रहें और ये तीन देश मिलके, रशिया, इंडिया और चाइना मिलके यूएस लेड वेस्टर्न वर्ल्ड का सामना करें। नेक्स्ट पॉइंट, इंडिया देखो रशिया से बहुत हथियार परचेज करता है। एस फोर हंड्रेड जो मिसाइल डिफेंस सिस्टम है वो इंडिया रशिया से परचेज कर रहा है यूएसए की सैंक्शंस की धमकी के बावजूद। तो रशिया और इंडिया की दोस्ती हालाँकि देखो पहले जितनी स्ट्रोंग नहीं है, बट जिस प्रकार से डिफेंस रिलेशनशिप अभी भी मजबूत है, तो रशिया चाहता है कि वो एक, यानी रशिया एक डिफिकल्ट सिचुएशन को अवॉइड करे। कौन सी डिफिकल्ट सिचुएशन? देखो कल को अगर टेंशन्स बढ़ती हैं इंडिया और चाइना के बीच, तो फिर इंडिया और ज्यादा हथियार परचेज करना चाहेगा रशिया से, लेकिन चाइना रशिया को यह बोलेगा कि आप इंडिया को हथियार मत दीजिए क्योंकि ये हमारे खिलाफ इस्तेमाल करेगा। तो रशिया एक डिफिकल्ट सिचुएशन में आ जाएगा। इंडिया को हथियार बेचना जरूरी है रशिया की इकोनॉमी के लिए, पुरानी दोस्ती भी है, लेकिन चाइना के चाइना के साथ आज के समय में रशिया की दोस्ती ज्यादा मजबूत है। तो चाइना की बात माने तो नुकसान और ना माने तो भी नुकसान। तो ये कुछ पॉइंट्स हमने डिस्कस किए कि अगर इंडिया और चाइना के बीच टेंशन्स डिफ्यूज होती हैं तो इससे रशिया को फायदा है, इसीलिए रशिया प्रयास भी कर रहा है मीडिएशन के। बट देखो ज्यादा ऑप्टिमिस्टिक होने की आवश्यकता हमें नहीं है। क्यों? उसके काफी सारे रीजंस हैं। पहली चीज देखो, पिछले एक दो सालों में ना बहुत ज्यादा खटास आ गई है इंडिया और चाइना के बीच। लास्ट बार प्रधानमंत्री मोदी और चाइना के राष्ट्रपति ने आमने सामने आकर मुलाकात की थी ममल्लापुरम समिट में। उसके बाद कई सारे मल्टीलेटरल समिट्स अटेंड किए दोनों प्रीमियर्स ने, जैसे ब्रिक्स का, एससीओ का, जी ट्वेंटी का, लेकिन बायलेटरल बातचीत नहीं हुई प्रधानमंत्री मोदी और चाइना के राष्ट्रपति के बीच। राइटर तो ये भी कहते हैं चाइना के विदेश मंत्री वांग यी और भारत के विदेश मंत्री जयशंकर के बीच जब मुलाकात हुई ना हुई थी ना, तो कुछ वादे किए गए थे चाइना के विदेश मंत्री के द्वारा। उन प्रोमिसेस को जब तक फुलफिल नहीं किया जाता है तब तक आरआईसी का समिट नहीं ऑर्गेनाइज होना चाहिए। और भी पॉइंट्स हैं जिसकी वजह से हमें पूरी तरह से ये बात नहीं माननी चाहिए कि रशिया जो है वो मीडिएशन करवा सकता है इंडिया और चाइना के बीच। पॉइंट ये है, देखो रशिया और चाइना की दोस्ती ना पिछले कुछ समय में बहुत ज़्यादा मजबूत हुई है। चाइना अपने एयरक्राफ्ट भेजता है ताइवान के नज़दीक, इस मुद्दे पर रशिया चाइना का सपोर्ट करता है और रशिया के जो एक्शंस है ना यूक्रेन के अगेंस्ट, इस मुद्दे पर चाइना रशिया का सपोर्ट करता है। रशिया जो है चाइनीज इन्वेस्टमेंट के ऊपर डिपेंडेंट है, खास करके एक जो डील साइन हुई है रशिया और चाइना के बीच कि आने वाले 30 सालों में रशिया चाइना से 400 बिलियन डॉलर्स की गैस परचेज करेगा। इवन अफगानिस्तान के मुद्दे पर जो बातचीत होती है ना, उसमें रशिया इंडिया को शामिल करने के लिए तैयार नहीं है। एक ग्रुप बना था अफगानिस्तान के मुद्दे पर बातचीत करने के लिए, ट्रोइका प्लस। इस ग्रुप में US, China, Pakistan plus Russia है, लेकिन इंडिया नहीं है। कंक्लूजन में राइटर ये बोलते हैं, तो देखो पूरी तरह से आपको बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस नहीं लगानी चाहिए कि पुतिन जो है वो ऑनेस्ट ब्रोकर का काम करेंगे प्रधानमंत्री मोदी और शी जिनपिंग के बीच। अगर आप ऐसी एक्सपेक्टेशन लगाते हो तो अभी जो हमने ये सारे फैक्टर्स कंसिडर किए ना, ये फैक्टर्स भी आप जान लीजिए, उससे पहले आप इस प्रकार की एक्सपेक्टेशन लगाएं। लास्ट में बात ये है कि देखो इंडिया को ना एक टाइट रस्सी पर चलने की आवश्यकता है, बैलेंस बनाने की आवश्यकता है। एक तरफ इंडिया की दोस्ती यूएसए और यूएसए के एलाई कंट्रीज जैसे जापान, साउथ कोरिया, ऑस्ट्रेलिया, इनके साथ अच्छी है, ज़्यादा है। दूसरी तरफ यूएसए की खिलाफत वाला जो दूसरा ग्रुप है जिसमें रशिया है, आप कह सकते हो चाइना है, ईरान है, इनके साथ भी इंडिया को, चाइना छोड़ दीजिए अभी टेंशन है, लेकिन ईरान, रशिया जो ये यूएसए की खिलाफत वाला ग्रुप है ना, इनके साथ भी इंडिया अच्छे रिलेशंस इस्टेब्लिश करना चाहता है, अच्छे रिलेशंस मेंटेन करके रखना चाहता है। तो दोनों के बीच में बैलेंस इस्टेब्लिश करना इंडिया के लिए एक चुनौती भरा काम रहेगा, लेकिन ये इंडिया के इंटरेस्ट में है दोनों ग्रुप्स के साथ एक पॉजिटिव रिलेशनशिप मेंटेन करके रखना। ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया रशिया के मीडिएशन करवाने से संबंधित। चलते हैं आगे।